Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं digestive सिस्टम यानी पाचन तंत्र। आप लोगों को पता है ये railway का सबसे इंपॉर्टेंट, मतलब आप लोग बोल सकते हो टॉपिक है बायोलॉजी का, मतलब इससे क्वेश्चन आप लोगों को आते ही आते हैं। एटलीस्ट दो क्वेश्चन आप लोगों को इससे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो सब कुछ हम लोग समझेंगे digestive सिस्टम पाचन तंत्र के बारे में इस क्लास में। चलिए शुरू करते हैं digestive सिस्टम यानी पाचन तंत्र। देखिए दोस्तों, हमारी बॉडी में जो digestive सिस्टम होता है, पाचन तंत्र होता है, देखो उसकी फोटो मैंने आप लोगों को दिखा रहा हूं कि ऐसा होता है आप लोगों का ये। अब ये पहले आप लोगों को समझना पड़ेगा कि सर digestive सिस्टम है क्या। देखो दोस्तों, एक्चुअली में हमारी बॉडी में अलग-अलग सिस्टम होते हैं। कौन-कौन से सिस्टम होते हैं? जैसे सर सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ठीक है सर। स्केलेटल सिस्टम जिसे आप लोग हिंदी में कंकाल तंत्र बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। नर्वस सिस्टम तंत्रिका तंत्र है ना, एक्सक्रीटरी सिस्टम उत्सर्जन तंत्र। हमारी बॉडी में अलग-अलग सिस्टम होते हैं और हर सिस्टम का अलग-अलग कार्य होता है। जैसे सर्कुलेटरी सिस्टम का कार्य है हमारे बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन करवाना। स्केलेटल सिस्टम कंकाल तंत्र का कार्य है हमारी पूरी बॉडी को सपोर्ट देना। दोस्तों नर्वस सिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र का कार्य क्या है? हमारी पूरी बॉडी में बहुत सारे अंग है ना, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन एस्टेब्लिश करना। और दोस्तों एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी उत्सर्जन तंत्र का कार्य क्या है? हमारी बॉडी में जो भी वेस्ट बना उसको हमारी बॉडी से बाहर निकालना। तो सिमिलरली दोस्तों digestive सिस्टम पाचन तंत्र का भी कोई ना कोई कार्य होगा, बिल्कुल। दोस्तों digestive सिस्टम का कार्य क्या है? भोजन का डाइजेशन करवाना, यानी जो फूड आप लोग ले रहे हो उसका क्या कराना, पाचन कराना, ठीक है। देखो दोस्तों आप लोग दिन भर में बहुत सारी चीज खाते हो, रोटी खाते हो, सब्जी खाते हो, ठीक है, आप लोग सेब खाते हो, जो भी एक्स वाई जेड बहुत सारी चीजें खाते हो। ये क्यों खाते हो आप लोग फूड, बताओ फूड आप लोग क्यों लेते हो? ऑब्वियसली दोस्तों फूड हम लोग क्यों लेते हैं? एनर्जी के लिए, क्योंकि अगर आप लोग फूड नहीं लेंगे तो एनर्जी आप लोगों को नहीं मिलेगी। बहुत अच्छी बात है सर, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन दोस्तों मेरा एक क्वेश्चन है कि आपको पता है हमारी बॉडी किससे मिलके बनी हुई है? दोस्तों हमारी बॉडी बहुत छोटी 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 किससे मिलके बनी हुई है? सेल यानी कोशिका से मिलके बनी हुई है। देखो कितनी सारी सेल्स पाई जाती है हमारी बॉडी में। तो कुल मिला के हमारी बॉडी की हर सेल को, हर कोशिका को एनर्जी की जरूरत है। ये बात सही है या नहीं है बताओ? बिल्कुल सर बात सही है। अब देखो मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझो, क्या आप लोगों को पता है सेल कितनी छोटी होती है? हाँ सर बहुत छोटी होती है। इवन दोस्तों आप लोग देखोगे ना, हमारे स्किन का छोटा सा टुकड़ा लोगे ना, उसमें भी लाखों आप लोगों को सेल यानी कोशिका मिल जाएगी।
ठीक है। तो उन हर एक सेल को आपको एनर्जी देनी है और आप उसके लिए क्या कर रहे हो, फूड खा रहे हो, भोजन कर रहे हो आप लोग। तो दोस्तों यार जैसे मान लेते हैं आप लोगों ने रोटी खाई, आप लोगों ने रोटी खाई, रोटी देखो कितनी बड़ी है और सेल देखो कितनी छोटी है। क्या इस रोटी से ही सेल को एनर्जी मिल जाएगी? क्या नहीं मिलेगी। इस रोटी को आप लोगों को बहुत छोटे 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 पार्टिकल में तोड़ना पड़ेगा, तभी तो हर कोशिका को एनर्जी मिलेगी। समझ गए बात को? तो फूड का, भोजन का पाचन कराना कितना जरूरी है, समझ गए बात को? आ जाइए, उसी के लिए हमारी बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स मिलके काम करते हैं। उन बहुत सारे ऑर्गन्स के ग्रुप को आप लोग बोलते हैं digestive सिस्टम यानी पाचन तंत्र। क्लियर है क्या? आ जाओ, चलो आ जाओ। तो पहले मैं आपको बता दूं स्टेप्स होते क्या है। ऐसे नहीं है कि आप लोगों ने फूड लिया, भोजन लिया, उसका डाइजेशन हो गया, ऐसे नहीं है। कुछ स्टेप्स है। सबसे पहले आप लोगों का होगा इंजेशन। इंजेशन का मतलब भोजन को आप लोग लोगे ना, मुंह के अंदर रखोगे ना, अरे खाने को सबसे पहले खाओगे तो सही ना, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में क्या होगा, उसका डाइजेशन होगा। डाइजेशन का मतलब क्या है, जो फूड आप लोगों ने लिया उसका छोटे छोटे पार्ट में क्या होगा, ब्रेक डाउन होगा। दोस्तों डाइजेशन के बाद में होगा एब्जॉर्प्शन। देखो जब आप लोगों ने फूड लिया, भोजन जो लिया, जब उसका डाइजेशन हो गया तो उससे छोटे छोटे पार्टिकल मिल गए। अब ये आपकी बॉडी में क्या हो जाएंगे, एब्जॉर्ब हो जाएंगे, आपके ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाएंगे। फिर इसके बाद में क्या होगा दोस्तों, जब ब्लड घूमेगा, पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट करता है, तो पूरी बॉडी में क्या होगा, जो फूड आप लोगों ने लिया था उससे जो भी चीज मिला, जैसे मान लो विटामिन्स मिले, तो जब ब्लड पूरी बॉडी में जाएगा तो विटामिन्स पूरी बॉडी में आपके पहुंच जाएंगे, आपके हाथ में, आपकी आंखों में, आपके पैर में, सब जगह। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं एसिमिलेशन, ठीक है। और दोस्तों जो फूड आपका एब्जॉर्ब नहीं हो पाया, जो वेस्ट था, वो आपकी बॉडी से बाहर निकल जाएगा मल के रूप में। इस प्रोसेस को बोलते हैं इजेशन, ठीक है। इसको आप लोग मल त्याग भी बोल सकते हो, ठीक है। तो इजेशन इंजेशन क्या है आप लोगों का, ये आप लोगों का क्या है, एक ऐसा प्रोसेस जिसके तहत आप लोग क्या ले रहे हो, फूड ले रहे हो, या बोल सकते हो the process of taking in the foods. Food यानी भोजन को ग्रहण करना क्या कहलाएगा आप लोगों का, अंतर्ग्रहण। इसके बाद में डाइजेशन। डाइजेशन का मतलब क्या है, जो कॉम्प्लेक्स आप लोगों का फूड है, काफी जटिल जो है, उसको सिंपल सिंपल फॉर्म में तोड़ना, सिंपल मॉलिक्यूल्स में तोड़ना। बहुत बढ़िया दोस्तों। एब्जॉर्प्शन क्या होगा, जो भी आप लोगों के छोटे छोटे पार्ट में टूट गया, अब वो आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाएगा, अवशोषित हो जाएगा। किसमें होता है, हमारे ब्लड में हो जाता है। और दोस्तों जब ब्लड पूरी बॉडी में घूमता है, इस प्रोसेस को बोलते हैं एसिमिलेशन, क्योंकि जब ब्लड पूरी बॉडी में घूमेगा तो जो पोषक तत्व आप लोगों को मिले थे भोजन से, वो बॉडी के हर पार्ट में चल जाएंगे। क्लियर है क्या? चले आगे।
गौतम यादव जी, एक दोस्त बोल रहा है कि सर मेरा पेमेंट हो गया, क्लास में कोई दिक्कत आ रही है, इस नंबर पे कॉल कर ले आप लोग, ठीक है। समझ में आ गई बात को, ठीक है। और इसके बाद में फूड का वो वाला पार्ट जो हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं हुआ है वो क्या रह गया, वेस्ट रह गया, तो वो आपकी बॉडी से बाहर चल जाएगा, इसे हम लोग बोलेंगे इजेशन, है ना। चले आगे, चलिए, बहुत अच्छी बात है। तो ये सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों आप लोगों के मन में क्वेश्चन आएगा कि सर मेल का जो digestive सिस्टम होता है और फीमेल का digestive सिस्टम जो होता है वो बिल्कुल सेम होता है क्या? बिल्कुल, आप लोग देख रहे हो बिल्कुल सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। जैसे हम लोग बात करें रिप्रोडक्शन सिस्टम दोनों का अलग अलग होता है, मेल का अलग होता है, फीमेल का अलग होता है, लेकिन digestive सिस्टम की बात करें तो दोनों के दोस्तों क्या है, समान है। तो देखिए दोस्तों digestive सिस्टम क्या है, digestive सिस्टम क्या है, ये एक ग्रुप ऑफ ऑर्गन्स है, अंगों का समूह है। और इन अंगों के समूह को digestive सिस्टम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये सारे अंग मिलके भोजन के डाइजेशन में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें कौन कौन सी चीज इंपॉर्टेंट है बताऊं दोस्तों। सबसे पहले माउथ। क्यों सर माउथ इंपॉर्टेंट क्यों है? अरे यार यहीं पर तो आप लोग फूड रखोगे, भोजन को रखोगे, इसी के अंदर दांत है, तो दांत भी तो आपकी मदद करेंगे भोजन के डाइजेशन में, बिल्कुल सर। इसके बाद में जो फूड जाता है ना वो इस पाइप के थ्रू, इस पाइप को बोलते हैं ईसोफेगस, या इसको आप लोग फूड पाइप भी बोलते हो, ठीक है। इसे आप लोग भोजन नली भी बोलते हो, ग्रास नली भी बोलते हो। तो जो फूड होता है ये इस पाइप से होता हुआ कहां पर जाता है, इस स्टमक में जाता है, जिसे आप लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, आमाशय बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आमाशय, ठीक है। इसके बाद में जो फूड होता है वो कहां पर जाता है, आप लोगों की छोटी आंत में जाता है, जिसे आप लोग इंग्लिश में स्मॉल इंटेस्टाइन बोलते हो, ठीक है। अब देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत से मैक्सिमम पार्ट जो होता है ना, फूड से जो भी आपको सिंपल सब्सटेंस मिले, जो भी आप लोगों के पोषक तत्व मिले, वो आपके ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है। बाकी का आपका जो फूड जाता है वो किस में जाता है, इस लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है। फिर ऐसे जा जाके जो एब्जॉर्ब नहीं हुआ वो आपकी बॉडी से बाहर निकल जाएगा मल के रूप में। तो देख लो कितने सारे ऑर्गन हेल्प कर रहे हैं भोजन के डाइजेशन में। आप लोग बोलेंगे सर ये लीवर का क्या काम है, लीवर में से तो फूड जा ही नहीं रहा, बिल्कुल नहीं जा रहा। लेकिन दोस्तों लीवर से क्या निकलेगा, एक जूस निकलता है जिसे आप लोग बोलते हैं बाइल जूस, जो कि आप लोगों का इधर आएगा। ये बाइल जूस क्या आता है, जब फूड आप लोगों ने भोजन, मतलब जो भोजन आप लोगों ने लिया, जब वो आपका छोटी आंत में आया ना, जब इसके ऊपर बाइल जूस पित्त रस पड़ेगा ना, तो उस फूड का क्या होगा, डाइजेशन होगा, उस भोजन का क्या होगा, पाचन होगा। तो कुल मिला के लीवर भी क्या कर रहा है, डाइजेशन में हेल्प कर रहा है। सेम दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, यहां पर आपका एक ऑर्गन और होता है जिसे आप लोग बोलते हैं पैनक्रियास, हिंदी में अग्नाशय। इससे भी दोस्तों कुछ जूस निकलता है जो फूड के डाइजेशन में हेल्प करता है। तो पैनक्रियास भी क्या है, आपका digestive सिस्टम का पार्ट हो गया, ठीक है। क्लियर है क्या सर? कोई कॉल रिसीव नहीं कर रहा था, कोई बात नहीं, अभी कॉल बैक आ जाएगा, आप टेंशन मत लो, ठीक है।
चले आगे, यहां तक बात क्लियर है, ठीक है। अब दोस्तों मुझे आप लोग एक छोटी सी चीज बताओ, ठीक है, ठीक है। यहां पर आप लोग दो पार्ट देख पा रहे हो, digestive सिस्टम के दो पार्ट होते हैं। दो पार्ट कौन से? एक तो वो वाला पार्ट जहां से फूड पास हो रहा है, जहां से भोजन निकल रहा है, ठीक है। एक तो ये माउथ हो गया, माउथ से फिर इस पाइप में जाएगा, फिर स्टमक में जाएगा, फिर छोटी आंत में जाएगा, फिर बड़ी आंत में जाएगा। तो माउथ को आप लोगों ने, सॉरी, आप लोगों ने फूड को कहां पर रखा? माउथ में रखा, यहां से ऐसे ऐसे पास हो रहा है। तो फूड जहां जहां से पास होता है उस वाले पार्ट को बोलते हैं एलिमेंट्री कैनाल, आहार नाल। एक कैनाल है ना, यहां से फूड ऐसे जा रहा है, कैनाल ही तो एक रास्ता ही तो है ये, समझ में आ गया, ठीक है। इसके अलावा कुछ और ऑर्गन भी है जो कि हेल्प कर रहे हैं भोजन के डाइजेशन में, जैसे यहां पर लीवर है, ये कर रहा है दोस्तों। यहां पर एक पीछे एक ऑर्गन होता है पैनक्रियास, वो करता है, ठीक है। तो वो कैसे कर रहा है? क्योंकि उनसे कुछ निकल रहा है, उनसे कुछ जूस निकल रहा है, उनसे कुछ रस निकल रहा है जो भोजन का पाचन करवा रहा है। तो ऐसे ऑर्गन जिनसे कुछ ना कुछ निकलता है उसको आप लोग बोलते हैं ग्लैंड, यानी ग्रंथि, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें हमारे पूरे digestive सिस्टम की, तो हमारा digestive सिस्टम दो चीजों से मिलकर बना हुआ है। किससे? एक तो दोस्तों एलिमेंट्री कैनाल हो जाएगा, जिसे आप लोग हिंदी में आहार नली बोलते हैं, और एक हो जाएगा एसोसिएटेड ग्लैंड, यानी भोजन के पाचन से संबंधित कुछ ग्रंथियां भी है, कुछ ग्रंथि है जो अपने से कुछ निकाल रही है, जूस वगैरह, जो कि भोजन का पाचन करवा रही है, ठीक है क्या? आ जाओ, चले आ जाओ। तो एलिमेंट्री कैनाल की बात करते हैं। सबसे पहले फूड को, भोजन को आपने कहां पर रखा? माउथ में रखा। तो एलिमेंट्री कैनाल का पहला हिस्सा कौन सा हो जाएगा? माउथ हो जाएगा, या आप लोग इसे बकल कैविटी भी बोल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में फूड कहां पर जाएगा सर? फूड इस पाइप से नीचे आएगा। इस पाइप को बोलते हैं हम लोग ईसोफेगस। क्या बोलते हैं? ईसोफेगस, या इसको आप लोग फूड पाइप के नाम से भी जानते हैं। हिंदी में आप लोग इसे भोजन नली या ग्रास नली भी आप लोग बोल सकते हो, ठीक है। इसके बाद में फूड देखो यहां पर गया, इसके बाद में कहां पर जाएगा सर? स्टमक में जाएगा। तो नेक्स्ट पार्ट कौन सा हो जाएगा? स्टमक, जिसे आप लोग हिंदी में आमाशय बोलेंगे। और क्या बोलते हैं दोस्तों? पेट बोलते हैं। और क्या बोलते हैं? जठर बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद में फूड कहां पर जाएगा? पेट से सर ये अंदर इस वाले पार्ट में जाएगा, जिसे आप लोग बोलेंगे स्मॉल इंटेस्टाइन, यानी छोटी आंत। फिर यहां से कहां पर जाएगा? बड़ी आंत में जाएगा, लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा। ये सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई? कोई समस्या, कोई दिक्कत नहीं सर? मुझे तो कोई समस्या नहीं है। चलिए अब दोस्तों फूड के डाइजेशन में कुछ ग्लैंड्स भी इन्वॉल्व है। मैंने आपको क्या बताया, ग्लैंड किसको बोलते हैं जल्दी से बताओ। अरे ग्लैंड किसको बोलते हैं सर? ऐसे ऑर्गन जिनसे कुछ ना कुछ निकलता है, तो अगर किसी ग्लैंड से कुछ जूस निकल रहा है या कुछ एंजाइम्स निकल रहे हैं, आप लोग बोलेंगे सर एंजाइम्स क्या होते हैं? दोस्तों ये एक प्रकार के सब्सटेंस होते हैं जो फूड का डाइजेशन करवाते हैं, भोजन का पाचन करवाते हैं। तो अगर जूस या एंजाइम्स निकल रहे हैं किसी ग्लैंड से तो उसे आप लोग बोलते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड। सर हिंदी में क्या बोलेंगे? बाह्य स्रावी ग्रंथि बोलेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों किसी ग्लैंड से हार्मोन निकल रहे हैं तो ऐसी ग्लैंड को आप लोग क्या बोलोगे? एंडोक्राइन ग्लैंड बोलेंगे। हिंदी में क्या बोलेंगे? अंतःस्रावी ग्रंथि बोलेंगे। क्लियर है, समझ में आ गई? तो बताओ कौन कौन सी ग्लैंड है जो फूड का डाइजेशन करवाने में हेल्प कर रही है? दोस्तों हमारा जो माउथ है ना, माउथ, इसके अंदर छोटी छोटी तीन ग्लैंड होती है जिनसे क्या निकलता है? सलाइवा निकलता है, लार निकलता है। तो अगर किसी पार्ट से कुछ निकल रहा है तो उसको ग्लैंड बोलेंगे ना। तो दोस्तों हमारे माउथ के अंदर कुछ तीन छोटी छोटी क्या होती है, कुछ पार्ट होते हैं जिससे सलाइवा निकलता है, उसे आप लोग बोलते हैं सलेवरी ग्लैंड, लार ग्रंथियां। क्यों उनसे लार निकल रहा है? और दोस्तों लार आपके भोजन में हेल्प करता है कि बिल्कुल लार जो होता है वो आपके भोजन के पाचन में हेल्प करता है, ठीक है। तो यानी इन वाली ग्लैंड्स को भी काउंट करें क्या digestive सिस्टम में? बिल्कुल। तो कौन कौन सी ग्लैंड है? एक तो हो जाएगी दोस्तों सलेवरी ग्लैंड, जिसे आप लोग हिंदी में बोलेंगे लार ग्रंथि, बहुत बढ़िया। और क्या है दोस्तों, यहां पर जो लीवर है ना, इससे क्या निकलता है? इससे भी एक जूस निकलता है जिसे आप लोग बोलते हैं बाइल जूस, पित्तरस, है ना। एक पाइप के माध्यम से इधर आ जाता है वो। तो जब ये भोजन पे पड़ेगा ना ये वाला जूस, तो भोजन का पाचन करवाएगा। तो कुल मिला के लीवर भी क्या है आप लोगों की, है ना, एक ग्लैंड है, ठीक है। और बताओ और कौन सी है दोस्तों? पेट के जस्ट थोड़ा नीचे और पीछे की तरफ एक ही येलो कलर का सा देख रहे हो डायग्राम में, ये भी एक ऑर्गन है, लेकिन इससे कुछ जूस निकलता है, तो इसको क्या मैं ग्लैंड बोल सकता हूं क्या? बिल्कुल, इसका नाम है पैनक्रियाज। इससे भी दोस्तों कुछ जूस निकलता है जो कि क्या करवाएगा, वो फूड का डाइजेशन करवाएगा। बहुत बढ़िया, क्लियर है क्या? क्लियर है? चले आगे। अरे भैया गौतम यादव जी कॉल बैक हो जाएगा आपको, ए, ए, एक ही आप लोग वो कर रहे हो, ठीक है। ठीक है, चले आगे। यहां तक बात समझ में आ गई क्या? ठीक है।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, हाँ मैं मैं आपको सारी ग्लैंड्स के बारे में बता रहा था। एक तो मैंने लीवर के बारे में बता दिया, पैनक्रियास के बारे में बता दिया, जो हमारे माउथ के अंदर सलेवरी ग्लैंड पाई जाती है उनके बारे में बता दिया। सर और भी कहीं पर पाई जाती है? बिल्कुल दोस्तों, जो हमारा स्टमक होता है ना, पेट, इसके अंदर भी क्या पाई जाती है, ग्लैंड पाई जाती है, जिसे आप लोग क्या बोलते हैं, गैस्ट्रिक ग्लैंड बोलते हैं, हिंदी में जठर ग्रंथि बोलते हैं। दोस्तों क्या ये भी भोजन का पाचन करवाएगी क्या? बिल्कुल ये भी पाचन करवाएगी। तो कौन कौन सी ग्लैंड है जो भोजन का पाचन करवाने में हेल्प करती है? सलेवरी ग्लैंड्स, ठीक है, गैस्ट्रिक ग्लैंड, ठीक है, लीवर, ठीक है, पेनक्रियास, ठीक है। तो ये आप लोगों की ग्लैंड्स है जो कि हेल्प करेगी किसके, फूड के डाइजेशन में, भोजन के पाचन में। चले आगे, चले आगे, यहां तक बात समझ में आ गई? प्लीज थम्स अप करके बताओ मजा आ गया। अरे थम्स अप करके बताओ मजा आ गया। आ जाओ, बहुत बढ़िया। तो अब एक एक के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बारे सबसे पहले बात करते हैं माउथ के बारे में, जिसे आप लोग बकल कैविटी के नाम से भी जानते हो। चलिए ठीक है दोस्तों, हेडिंग आप लोग डाल लीजिए माउथ, जिसे आप लोग बकल कैविटी के नाम से भी जानते हैं। सर बताओ माउथ कैसा होता है? लो भैया आप तो देख ही रहे हो, लो मैं अंदर की फोटो दिखा देता हूं। कुछ इस प्रकार का माउथ है आपका। सर इस माउथ के अंदर क्या क्या चीजें हैं जो फूड का डाइजेशन करवाएगी, जो भोजन का पाचन करवाएगी, आइए मैं आपको बताता हूं दोस्तों। एक तो ये आप लोगों के टीथ हो जाएंगे, टीथ, ठीक है। सर टीथ कैसे डाइजेशन करवाएंगे? अरे यार रोटी को तोड़ता ना छोटे छोटे पार्टों में, तो ये भी तो डाइजेशन में हेल्प कर रहा है, ठीक है। एक तो टीथ हो जाएगा, और मैंने बताया था ना माउथ के अंदर कुछ सलेवरी ग्लैंड पाई जाती है जिससे सलाइवा निकलता है, और इस सलाइवा फूड के डाइजेशन में हेल्प करता है। तो आप लोग बोलेंगे सर सलाइवरी ग्लैंड लार ग्रंथियां, ठीक है। और क्या पाया जाता है दोस्तों? टंग भी हेल्प करती है। आप लोग बोलेंगे सर टंग कैसे हेल्प करती है? दोस्तों टंग बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो सलाइवा आपका बना, जो लार आपका बना, उसको भोजन में मिलाने का कार्य कौन करती है? आपकी टंग करती है, ठीक है। तो तीन चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपके माउथ में जो कि आपके फूड के डाइजेशन में हेल्प कर रहे हैं। दो तो आपको दिख ही रहे हैं, कौन से? टीथ और टंग। और तीसरी चीज मैंने आपको बताई सलाइवरी ग्लैंड यानी लार ग्रंथियां। चलो आ जाओ, देखो प्लीज बात को आप लोग ध्यान से समझ लीजिए। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं टंग इंपॉर्टेंट हो गया और आप लोगों के टीथ हो गए। इसके अलावा कुछ ग्लैंड भी पाई जाती है जिसका भी मैं बताऊंगा आगे, टेंशन मत लो, ठीक है। आ जाओ, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, हाँ ठीक है, तो ये आ गई देखो सलेवरी ग्लैंड, लार ग्रंथियां। देखो एक आप लोग इधर देख रहे हो, एक इधर देख रहे हो, एक इधर देख रहे हो, ये तीन टाइप की होती है। एक होती है दोस्तों आपके कान के पास इस जगह, एक इधर एक इधर, है ना, पैर में होती है, हमेशा ध्यान रखोगे पैर में। जैसे ये आपके जो कान के पास है उसको बोलते हैं पैरोटिड सेलेवरी ग्लैंड, ठीक है, यहां पर होती है। तो एक यहां पर, एक यहां पर, एक दोस्तों थोड़ा आपके इस साइड होती है, ठीक है, जिसे आप लोग बोलते हैं सबमैंडिबुलर, और एक थोड़ा सा दोस्तों इधर होती है, टंग के पास में होती है, जिसे आप लोग बोलते हैं सबलिंगुअल ग्लैंड, ठीक है। तो इन सबसे क्या निकलेगा, कुछ सलाइवा इससे निकलेगा, कुछ इससे निकलेगा, कुछ इससे निकलेगा, तो ठीक है। चले आगे, अरे चले आ जाओ। चलिए तो बात करते हैं माउथ या बकल कैविटी की। और दोस्तों एक बार प्लीज सभी थम्स अप करके बता दीजिए, सभी थम्स अप करके बता दो, देख पा रहे हो यहां पर? ठीक है आ जाओ। देखो देखो समझो मेरी बात को। तो माउथ या बकल कैविटी की हम लोग बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग बात कर, इसमें तीन चीजें हम लोगों को पढ़नी है, मैंने बता दिया, टंग पढ़ना है, टीथ के बारे में पढ़ना है और सेलेवरी ग्लैंड के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं टंग के बारे में। दोस्तों ये रही टंग। दोस्तों टंग का कार्य क्या है सर? इससे हम लोगों को टेस्ट का अनुभव होता है, तो सेंस ऑफ टेस्ट इससे मिलता है। बहुत बढ़िया। इसमें ऐसी क्या चीज होती है जिसकी वजह से आप लोगों को टेस्ट का सेंस हो रहा है या स्वाद का अनुभव हो रहा है? सर इसमें लगे होते हैं गुस्टेटरी रिसेप्टर्स। इसमें कुछ रिसेप्टर्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, टेस्ट का अनुभव करवाते हैं, स्वाद का अनुभव करवाते हैं। बहुत बढ़िया। और आप लोगों को जैसे आपको आप खाना खाते हो तो आप बोलते हो ना खाना बहुत मीठा है या खट्टा है या नमकीन है, तो जो स्वाद का अनुभव आ रहा है किस वजह से आ रहा है? आप लोगों का टंग की वजह से आ रहा है। बहुत बढ़िया। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो टंग होती है ना, इसमें डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से अलग अलग टेस्ट का अनुभव होता है। जैसे दोस्तों इसके टिप जो होती है ना, बिल्कुल टिप, इससे सॉल्ट, सॉल्टी, नमकीन स्वाद का अनुभव होता है। दोस्तों जो टंग के पीछे वाला पार्ट होता है ना, बिल्कुल एंड वाला, इससे बिटर टेस्ट का अनुभव होता है, कड़वे पार्ट का अनुभव होता है। दोस्तों ये जो लेफ्ट और राइट में जो साइड है ना, ये और ये, इससे सॉर यानी खट्टा अनुभव होता है। समझ में आ गई बात को? ठीक है, ठीक है। और दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं जो टंग होती है वो किस और क्या काम करती है सर? टंग कहीं ना कहीं फूड को टर्न भी करती है। जब आप खाते हो, जो भोजन होता है ना अंदर घूमता रहता है ना, तो कुल मिला के भोजन को पलटने में, ये टर्निंग ऑफ फूड में किसकी मदद मिल, आ, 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 किसकी हेल्प होनी चाहिए? टंग की होनी चाहिए। तो इससे क्या हो जाएगा सर, अगर फूड जो होगा अंदर टर्न करेगा, अंदर घूमेगा, तो उससे क्या होगा, सलाइवा अच्छे से उसमें मिल पाएगा। क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, चलिए आगे। ठीक है, तो पहले मैं आप लोगों को बता दूं टेस्ट का जो अलग-अलग टंग का कौन-कौन सा पार्ट कौन-कौन से टेस्ट के लिए रेस्पॉन्सिबल है, आइए हम लोग समझते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं उमामी, जिसे आप लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, कसैला बोलते हैं। जिसे आप लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, कसैला बोलते हैं। सर ये उमामी टेस्ट कौन सा होता है? सर उमामी टेस्ट वो होता है जैसे मान लो आपका टमाटर का भी सड़ जाता है ना, तो कड़वा सा ऐसा कसैला सा स्वाद आता है ना, बिल्कुल। तो उमामी टेस्ट के लिए टंग का कौन सा पार्ट रेस्पॉन्सिबल? देखो इस वाले पार्ट से आप लोगों का, इस वाले पार्ट से क्या होता है, उमामी टेस्ट का अनुभव होता है। नेक्स्ट है दोस्तों सौर यानी खट्टा। जैसे आप लोग नींबू वगैरह खाते हो तो खट्टे स्वाद का अनुभव होता है ना। सर रिक्वेस्ट है, आर एल डी सी में science का बहुत रोल है, प्लीज उसके सिलेबस का अकॉर्डिंग क्लास शुरू कर दो। अच्छा ठीक है दोस्तों digestive सिस्टम आपके सब में इंपॉर्टेंट है, टेंशन नहीं मतलब, ठीक है। चले आगे आ जाओ। सौर यानी खट्टे पार्ट, खट्टे की बात करते हैं। खट्टा स्वाद आप लोगों को कहां से अनुभव होता है? यहां से, यहां से लेफ्ट और राइट, यहां से एंड से, ठीक है, खट्टे स्वाद का अनुभव। नेक्स्ट बात करते हैं स्वीट यानी मीठे का। दोस्तों यहां पर टिप से, टिप से, ठीक है। बात करते हैं बिटर, कड़वे स्वाद का अनुभव कहां से होता है? बिल्कुल जो पीछे वाला पार्ट है ना वहां से होता है। दोस्तों सॉल्टी, नमकीन का कहां से होता है? यहां से होता है पूरा, है ना, यहां से होता है, ठीक है। समझ में आ गई बात को? चलिए आगे हम लोग बात करते हैं किसकी, माउथ और बकल कैविटी में बहुत सारी चीजें होती है। टंग के बारे में आप, टंग की मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं टीथ की। दोस्तों टीथ कार्य क्या कर रहा है बताओ? ऑब्वियसली बात है टीथ का, टीथ का वर्क क्या है, ये क्या करवा रहा है? भोजन का डाइजेशन करवा रहा है, छोटे छोटे पार्ट में तोड़ रहा है, ठीक है। जैसे आप लोग जब भी फूड लोगे अंदर तो चबाते हो ना आप लोग, तो इससे क्या होता है, जो फूड होता है वो स्मॉल पार्टिकल्स में टूटता है नहीं टूटता, ठीक है, स्मॉलर पार्टिकल्स में टूटता है नहीं टूटता, टूटता है, ठीक है। अब देखो हम लोगों को टीथ की थोड़ी सी स्टडी करनी पड़ेगी क्योंकि टीथ से बहुत क्वेश्चन आते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन ये पूछा जाता है स्टडी ऑफ टीथ को क्या बोलते हैं, दांतों के अध्ययन को क्या बोलते हैं। दोस्तों दांतों के अध्ययन को बोलते हैं डोंटोलॉजी, ठीक है। स्टडी ऑफ टीथ जो होती है ना, कि टीथ का स्ट्रक्चर क्या है, हमारे मुंह में कितने टाइप्स के टीथ होते हैं, कौन से टीथ का कौन सा कार्य होता है, ये पूरी की पूरी जो स्टडी है इसको आप लोग क्या बोलते हैं, डोंटोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे बेसिक चीज कि सर नंबर ऑफ टीथ कितने होते हैं हमारे, तो ऑब्वियसली बात है दांतों की संख्या बात करी जाए, जो चाइल्ड होता है, है ना, चाइल्ड तीन से चार साल तक के बच्चे की बात करी जाए तो उनमें नंबर ऑफ टीथ जो होते हैं वो बीस होते हैं। और एडल्ट की बात करी जाए, एक वयस्क की बात करी जाए तो उनमें नंबर ऑफ टीथ कितने होते हैं, थर्टी टू होते हैं, ठीक है। चले आगे, बिल्कुल सर आगे चलो। अब अब देखो प्लीज मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझो। अगर मैं बात करूं एक एडल्ट की, टोटल कितने दांत है, बत्तीस दांत है। तो इसमें दोस्तों ऊपरी जबड़े में कुछ दांत होंगे, कुछ दांत निचले जबड़े में होंगे। तो बत्तीस को आपको यार दो भागों में बांटना पड़ेगा। ऑब्वियसली ऐसा तो है नहीं ऊपरी जबड़े में ज्यादा नीचे कम है या ऊपर कम है नीचे ज्यादा है, तो बराबर बांटोगे तो आपको पता है ऊपरी जबड़े में सोलह होंगे, निचले जबड़े में भी क्या होंगे, सोलह होंगे। तो दोस्तों क्या मैं पूरे बत्तीस दांतों के बारे में बताऊं क्या? नहीं सर, निचले जबड़े के बारे में बता दो, क्योंकि जैसे दांत सोलह इसमें जिस प्रकार के दांत है वैसे ही सोलह इधर भी है, तो केवल निचले जबड़े के बता दो या ऊपरी जबड़े के बता दो, किसी एक के बता दो, ठीक है। चलो हम लोग निचले जबड़े में कौन कौन से दांत है इसके बारे में आपको बताता हूं। दोस्तों एक चीज आप लोग यहां पर देखो, इन सोलह दांतों को मैंने दो पार्ट में बांट दिया, आठ इधर आठ इधर। क्यों सर? क्योंकि जैसे आठ इधर है वैसे ही आठ इधर है ना, तो मैं केवल इन आठ के बारे में बता देता हूं ना, क्योंकि इन आठ के बारे में पता पड़ गया तो इन आठ के बारे में अपने आप पता पड़ जाएगा, टोटल सोलह के बारे में पता पड़ जाएगा, और इन सोलह के बारे में पता पड़ जाएगा तो ऊपर सोलह भी ऐसे हो जाएंगे, टोटल बत्तीस दांतों के बारे में आपको पता पड़ जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल सर। आइए तो दोस्तों इन आठ में सबसे पहले दोस्तों ये जो स्टार्टिंग के जो दो दांत है ना, स्टार्टिंग के जो ये दो दांत है ना, इसको आप लोग क्या बोलते हैं? इंसीजर बोलते हैं, कृतंक बोलते हैं। तो इंसीजर कितने हैं आप लोगों के? दो है। क्लियर है क्या? अब दोस्तों इन इंसीजर के जस्ट पास, पास में जो दांत होता है ना, एक दांत होता है, इसे आप लोग बोलते हैं कैनायन। क्या बोलते हैं? कैनायन। इसको क्यूस्पिड नाम के, क्यूस्पिड नाम से भी जानते हैं। इनकी संख्या कितनी होती है? एक होती है। क्लियर है? क्लियर। तो दो हो गए आप लोगों के इंसीजर, एक हो गया कैनायन। इसके पास में होते हैं दो, जिसे आप लोग क्या बोलते हैं? प्री मोलर बोलते हैं। तो प्री मोलर यानी अग्रचवर्णक कितने होते हैं आप लोगों के? दो होते हैं। ठीक है। और इस प्री मोलर के बाद में एंड के जो तीन दांत होते हैं उसे आप लोग बोलते हैं मोलर, यानी चवर्णक, जो कितने होते हैं? तीन होते हैं। तो क्या टोटल आठ हो गए क्या? बिल्कुल, दो और एक तीन और दो पांच और तीन आठ, टोटल आठ दांत हो गए क्या दोस्तों? जैसे आठ दांत आप लोगों के इधर हैं, वैसे ही आठ दांत आप लोगों के इधर भी होंगे। तो इनके बारे में अलग से पढ़ाने की जरूरत नहीं है, मैंने इनके बारे में आपको पढ़ा दिया, बिल्कुल ऐसे की ऐसे ही आठ होंगे। तो कुल मिला के आपको पूरे सोलह दांत पता पड़ गए और ऊपर वाले पढ़ाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जैसे नीचे सोलह है वैसे ही आपके ऊपर भी आप लोगों के सोलह होंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो एक्चुअली में ये जो अलग अलग दांत है, इंसीजर, कैनायन, प्रीमोलर, मोलर, इनकी संख्या भी अलग अलग है। तो इसको रिप्रेजेंट करने का एक तरीका होता है जिसे हम लोग बोलते हैं टीथ फॉर्मूला, यानी दंत सूत्र। टीथ फॉर्मूला क्या होता है आप लोगों का? ये होता है two one two three by two one two three. ठीक है, क्या होता है? Two one two three by two one two three. मतलब बेसिकली कहीं ना कहीं ये आप लोगों को आठ दांत के बारे में बता रहा है कि इन आठ में से कौन कौन से हैं। तो इन आठ में से दो इंसीजर है, एक कैनायन है, दो प्रीमोलर है, तीन आप लोगों के मोलर है। ठीक है, समझ में आ गई बात को? बिल्कुल सर, यहां तक बात समझ में आ गई। सर जैसा कि आपने बताया कि बच्चे में तो केवल बीस दांत होते हैं, तो बच्चों में कौन से नहीं होते, ये कौन से ज्यादा होते हैं, कौन से कम होते हैं? देखिए तीन से चार साल तक के बच्चे में कुल दांतों की संख्या बीस ही होती है। इसे आप लोग दूध के दांत भी बोलते हैं, मिल्क टीथ भी बोलते हैं। ठीक है, क्लियर है क्या? चले चले दोस्तों, एक बार प्लीज सभी यस कमेंट कर दो। अरे समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? आ रहा है? चले आगे आ जाओ, समझो मेरी बात को। मेरा क्वेश्चन क्या है कि जो बच्चों के जो दांत है ना, टोटल कितने दांत है? बीस दांत है। इसे आप लोग दूध के दांत भी बोलते हैं, मिल्क टीथ भी बोलते हैं। दोस्तों देखो, बच्चों में केवल बीस दांत है तो ऑब्वियसली बात है ऊपरी जबड़े में दस, निचले जबड़े में दस, ठीक है। दोस्तों निचले जबड़े में दस है ना, ठीक है, इसको दो पार्ट में आप लोग बांट दो, ठीक है, तो पांच इधर होंगे, पांच आप लोगों के इधर होंगे। समझ में आ गई बात को? बात समझ में आ गई क्या? बिल्कुल सर बात समझ में आ गई। एक्चुअली में यहां पर देखो मैं आप लोगों को केवल इन पांच के बारे में पढ़ा रहा हूं, क्योंकि इन पांच के बारे में पता पड़ गया पूरा आपको पता पड़ जाएगा, और इन पूरे के बारे में पता पड़ गया तो ऊपर वाले बिल्कुल ऐसे के ऐसे होंगे। चलिए इन पांच के बारे में बताता हूं दोस्तों। इनमें क्या होते हैं, दो होते हैं इंसीजर। दो क्या होते हैं दोस्तों? दो होते हैं इंसीजर यानी कृतंक, ठीक है। इसके जस्ट पास में क्या होता है, एक होता है कैनायन। एक क्या होता है दोस्तों, कैनायन। ध्यान रखेंगे इनमें प्रीमोलर नहीं होता, अग्र चवर्णक नहीं होता। प्रीमोलर कितने हैं, जीरो है। समझ में आ गई बात को, ठीक है। जबकि बात करी जाए मोलर की, चवर्णक की, तो मोलर कितने हैं इसमें, दो हैं, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछूं टीथ फॉर्मूला क्या होगा, दंत सूत्र क्या होगा बच्चों के लिए, तो ये क्या हो जाएगा, 2102 बाय 2102। इसका मतलब क्या है, इंसीजर दो है, कैनायन एक है, प्रीमोलर एक भी नहीं है, और मोलर कितने हैं आप लोगों के, दो है। तो टीथ फॉर्मूला क्या हो जाएगा, 2102 बाय 2102, ठीक है। आ जाओ, बहुत बढ़िया, आ जाओ। अब बात करते हैं माउथ में। आपने ये चीज बता दिया कि यार जो टीथ है ना बहुत अलग अलग टाइप के हैं। क्या मैंने बताया, इंसीजर के बारे में बताया है ना, मैंने कैनायन के बारे में बताया, मैंने आपको प्रीमोलर के बारे में बताया, मैंने आपको मोलर के बारे में बताया। लेकिन दोस्तों इन दांतों के अलग अलग कार्य होते हैं। आइए सबसे पहले हम लोग समझते हैं इंसीजर टीथ के बारे में, ठीक है, जिसे आप लोग हिंदी में कृतंक भी बोलते हैं। इंसीजर टीथ कौन से होते हैं, बिल्कुल ये सामने वाले, देखो दो इधर, दो इधर, दो ऊपर, दो इधर। अगर मैं आप लोगों से पूछूं टोटल इंसीजर टीथ कितने होते हैं, एडल्ट की बात करी जाए टोटल कितने होते हैं, तो सर इन आठ में से दो थे इंसीजर, तो दो इधर दो इधर, यानी निचले जबड़े में चार हो गए, ऊपरी जबड़े में चार हो गए, चार और चार आठ, यानी टोटल जो इंसीजर होंगे वो कितने होंगे दोस्तों, आठ होंगे। दोस्तों जब भी आप लोग हंसते हो सबसे पहले यही वाले दांत दिखेंगे ना, तो इन इंसीजर को हम लोग और किस नाम से जानते हैं, इनको हम लोग स्माइलिंग टीथ के नाम से भी जानते हैं, स्माइलिंग टीथ के नाम से भी जानते हैं। बहुत बढ़िया दोस्तों, जब भी आप लोग फूड लोगे ना, जो मेन उसकी कटिंग होगी ना आगे वाले दांतों से ही होगी, तो आप लोग बोलोगे इंसीजर दांत का यानी कृतंक का मेन कार्य क्या है, कटिंग द फूड, है ना, फूड की कटिंग के लिए, भोजन को काटने के लिए इस्तेमाल होता है। समझ में आ गई बात को, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं किसकी, कैनायन की। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कैनायन की, जिसे आप लोग रदनक भी बोलते हैं। अब ये कैनायन का काम क्या है, देखो जब आप लोग हंसते हो ये तो हो गया इंसीजर, देखो ऐसे देखो, ये जो आठ दांत थे इसमें से दो आपके इंसीजर थे, जस्ट इसके पास में देखोगे काफी शार्प दांत है, वो कौन सा है आपका? कैनायन है, रदनक है। दोस्तों इसका मेन काम क्या है? टीयरिंग ऑफ फूड। जैसे कोई लोग नॉन वेज, जैसे हम लोग बात करें शेर, तो शेर का ये कैनाइन बहुत स्ट्रांग होता है क्योंकि वो जानवरों को मारता है, उसको मांस को फाड़ना होता है, टीयर करना होता है, ठीक है। तो उसका मेन कार्य क्या है? टीयरिंग द फूड. और ये आप लोगों का क्या है? सबसे शार्प दांत होता है, सबसे नुकीला। अगर आप लोगों से पूछा जाए सबसे नुकीला दांत कौन सा होता है तो आप लोग क्या बोलोगे? कैनायन होता है, ठीक है, ठीक है। दोस्तों इसके जस्ट पास में दो क्या होते हैं आप लोगों के? प्रीमोलर होते हैं। अब हम लोग समझते हैं इस प्रीमोलर का काम क्या है। प्रीमोलर यानी अग्र चवर्णक का काम क्या है। तो देखो जब आप लोग फूड आप लोगों ने लिया तो दोस्तों इसकी क्या होती है, यहां से इन वाले दांतों से ग्राइंडिंग होती है। ग्राइंडिंग का मतलब थोड़ा सा और आप लोगों का चूरा करना, ठीक है। तो इसका मेन कार्य क्या है? Grinding of food. फिर सर जो पीछे मोलर रहेगा उसका कार्य क्या हो जाएगा? ये और ग्राइंडिंग करता है, फाइन ग्राइंडिंग करता है, महीन ग्राइंडिंग करता है। फाइन का मतलब और बारीक पीसने, भोजन को और बारीक छोटे छोटे पीसों में तोड़ने के लिए आप लोगों का किसका हेल्प हाँ, चाहिए होती है? मोलर की चाहिए होती है, ठीक है। चले आगे। अरे बताइए बात समझ में आई या नहीं आई? शुभम कुमार जी मेरा नाम लो। शुभम जी ऐसा क्या कर लिया जीवन में जिससे आपका नाम लिया जाए? तो अब आपका नाम ले लिया, अब आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जीवन में अब आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यार मैंने आपका नाम ले लिया, किसी यूट्यूबर ने आपका नाम ले लिया, तो बड़ी आराम से मस्त बैठो, कंबल ओढ़ो, एसी चलाओ, सो जाओ, ठीक है। चले आगे। तो के के, आशीष दास, शुभम कुमार, शुभांकर दोलाई, आशीष प्रजापति, सभी के कमेंट आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। चलो आगे हम लोग बात करते हैं कि दोस्तों ये जो टीथ है ना, टीथ है, ठीक है, इसका स्ट्रक्चर समझाओ सर, टीथ का स्ट्रक्चर कैसा होता है। जैसे दोस्तों कोई भी दांत है, जैसे मान लो आप लोग ये वाला दांत है, अगर आप लोग ध्यान से देखोगे ना कोई भी दांत को दोस्तों, दांत का कुछ पार्ट ही आपको विजिबल होता है, बाकी आपका मसूड़ों के अंदर फंसा होता है। हमको कौन सा पार्ट दिखता है? जो दांत मसूड़ों के बाहर होता है, है ना। वैसे दांत का कुछ भाग मसूड़ों के अंदर भी होता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। देखो जैसे मान लो दोस्तों ये टीथ है, है ना, एक्चुअली में टीथ होता है ना वो कुछ ऐसा होता है, ऐसा होता है, ठीक है। सर ऐसा नहीं होता सर, आप झूठ बोल रहे हो। वो क्यों नहीं आपको दिखता? क्योंकि यार दोस्तों ये कुछ पार्ट है ना इसका मसूड़ों के अंदर है, आपको सिर्फ ये वाला पार्ट दिख रहा है। तो दांत का वह भाग जो मसूड़ों के अंदर है उसे आप लोग क्या बोलते हैं? रूट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रूट बोलते हैं। ओके सर। और दांत का वह भाग जो मसूड़ों के ऊपर है इसे आप लोग क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं सर? क्राउन बोलते हैं। समझ में आ गई बात को?
बात समझ में आ गई? बिल्कुल बात समझ में आ गई। अब दोस्तों जब टीथ को आप लोग ऊपर से काटोगे, खच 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 खच, है ना, मतलब इसको दो पार्टों में बांट दोगे ना, तो आप अंदर से देखोगे ना, अंदर को से आप लोगों को ऐसा नजर आएगा। अच्छा सर ठीक है, तो एक्चुअली में टीथ की जो सबसे अपर लेयर होती है ना, इसे आप लोग क्या बोलते हैं? इनेमल बोलते हैं। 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 ठीक है दोस्तों, जो सेकंड नंबर की लेयर होती है इसे आप लोग क्या बोलते हैं? डेंटाइन बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? डेंटाइन बोलते हैं। समझ में आई क्या? आई क्या बात समझ में? कश्यप पंकज जी बोल रहे हैं सर हिंदी में भी एक्सप्लेन किया करिए। दोस्तों मैं माफी चाहता हूं, मैं कोई दूसरी लैंग्वेज यूज कर रहा हूं। भैया हिंदी तो बोल रहा हूं और क्या बोल रहा हूं मैं, ठीक है चले आगे। लेकिन क्या करें, कुछ ना कुछ कमी निकालनी, कमी खुद में है लेकिन दूसरों में निकालनी है, जिससे जिससे हम ये बोल सके कि यार वो वो ऐसा था इसलिए मैं मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया, मेरे लिए रिसोर्सेज नहीं थे, मैं आर्ट्स बैकग्राउंड से हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, इसलिए क्यों ग्रुप डी की तैयारी करूँ। ठीक है दोस्तों, एक्चुअली में यार हमारी बॉडी में बहुत सारे पार्ट हैं। जैसे भैया नाक भी एक पार्ट है, हाथ लगा के देखोगे कितनी सॉफ्ट है सर, बहुत सॉफ्ट है तो गाल बहुत सॉफ्ट है। लेकिन दोस्तों हमारी बॉडी के कुछ पार्ट कठोर भी तो होते होंगे। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए हमारी बॉडी का सबसे हार्डेस्ट, सबसे कठोर भाग कौन सा है, तो दोस्तों दांत है। दांत का भी कौन सा, ये ऊपरी वाला पार्ट है ना, ऊपरी वाला पार्ट इनेमल, ये हमारे दांत का ही नहीं पूरी बॉडी का हार्डेस्ट पार्ट है। ये पूरी बॉडी का ही क्या है सर, हार्डेस्ट पार्ट है, कठोर भाग है। अब एक राज की बात बताऊं क्या, एक शानदार चीज बताऊं क्या? अगर आप प्रॉपर ब्रश वगैरह नहीं करोगे तो आपकी बॉडी में दोस्तों बैक्टीरिया वगैरह जमा होते जाएंगे। दोस्तों ये इनेमल है ना, इसमें छेद करना स्टार्ट कर देते हैं, इसमें कैविटी करना स्टार्ट कर देते हैं, जो कि कितनी खतरनाक चीज है। तो दोस्तों कितनी भी खतरनाक चीज हो, आपका जो गोल हो कितना भी खतरनाक क्यों ना हो, उसको आराम से उसको भेद किया जा सकता है, आराम से उसको क्रैक किया जा सकता है, बशर्ते कंसिस्टेंटली आप लोग उस पर वर्क कर रहे हो। जो हार्ड वर्क चाहिए होता है आप लोग उसको दे रहे हो। जैसे बैक्टीरिया बेचारे कितने समय से बैठे थे, आप प्रॉपर ब्रश नहीं, चुपचाप से बैठे थे अंदर, धीरे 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 पाँच छह महीने में खत्म, कैविटी क्रिएट कर दी। क्लियर है क्या? ठीक है दोस्तों, इसका जस्ट ये पार्ट है नीचे वाला डेंटिन है। दोस्तों इसके बारे में देखो ना, अंदर बहुत खाली खाली जगह है, खाली खाली जगह है क्या, एक कैविटी टाइप की क्या जगह के अंदर, बिल्कुल। दोस्तों इस कैविटी को, इस खाली जगह को बोलते हैं पल्प कैविटी।
अब दोस्तों खाली जगह कुछ है तो इसमें जरूर कुछ ना कुछ रखने के लिए दिया होगा ऊपर वाले ने। अगर ये खाली जगह बनाई है टीथ के अंदर तो जरूर इसके अंदर कुछ ना कुछ रखने के लिए दिया होगा। तो इसके अंदर क्या होती है दोस्तों, इसके अंदर होती है ब्लड वेसल्स, रक्त नलिका, जिनमें ब्लड फ्लो होता है। सर इनका क्या काम है? अरे दोस्तों आप लोग जब विटामिन लेते हो, विटामिन चीज आपने खाई तो पेट में गई ना, पेट से छोटी आंत में गई, छोटी आंत से आपके ब्लड में आ जाती है। दोस्तों जब आपका ब्लड पूरी बॉडी में सर्कुलेट करता है तो वो विटामिन पूरी बॉडी में पहुंचेगा। दोस्तों दांत को भी तो चाहिए विटामिन, तो दांत तक लेकर कौन आएगा? ये देखो ब्लड लेकर आ रहा है। ये ब्लड की जो नलिका है ना, अपने में से ब्लड लेकर आ, ब्लड लेकर आती है और इस दांत को पोषक तत्व दे देती है कि भाई ले तू रख, तेरे को ये विटामिन चाहिए था तू रख। ठीक है, कोई समस्या यहां तक? I hope आपको यहां पर कोई भी दिक्कत नहीं हुई होगी। चलो आ जाओ। तो ध्यान रखिएगा जो हमारा दांत का सबसे अपर पार्ट है इनेमल, ये हमारी बॉडी का सबसे हार्डेस्ट पार्ट भी है, कठोर भाग भी है। चलो आगे चलते हैं। सर ये विजडम टीथ क्या होता है, अकल दांत क्या होता है, इसके बारे में भी दोस्तों थोड़ा सा समझा, सर समझा दीजिए। ठीक है दोस्तों, एक्चुअली में जो हमारे सबसे आखिरी वाला दांत है कौन सा? मोलर। सर मोलर तो तीन होते हैं और सबसे आखिरी वाला, अच्छा थर्ड मोलर की बात कर रहे हो कि? बिल्कुल दोस्तों ऐसा नहीं है जब आप लोगों का जन्म होता है, जन्म होते ही सारे के सारे दांत आ जाएंगे, नहीं। सबसे पहले आते हैं इंसीजर, फिर धीरे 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 आप लोगों के दांत क्या करते हैं, बाकी के दांत आते हैं। सबसे आखिरी में दांत कौन सा आता है? सबसे आखिरी में आता है आपका थर्ड मोलर, तीसरे नंबर का जो चवर्णक होता है ना, सबसे आखिरी में आता है। तो इसलिए हम लोग इसको बुद्धि दांत बोल देते हैं, विजडम टीथ। क्यों? क्योंकि यार हम लोगों को बुद्धि काफी बाद में आती है ना, जीवन में बहुत सारी ठोकरें खा लेते हैं, उसके बाद में हम लोग कुछ सीखते हैं। ठीक है, तो 17 से 21 साल तक की उम्र ऐसी है जिसमें आप लोग जनरली मैच्योर हो जाते हैं, थोड़ा सा ज्ञान वगैरह आप लोगों को आ जाता है, हम लोगों को आ जाता है, तो इसीलिए हम लोग इसको विजडम टीथ बोलते हैं, अक्ल दांत बोलते हैं। हालांकि कोई साइंटिफिक रीजन नहीं है कि भैया इस दांत के आने से ही आपकी बुद्धि आएगी, ठीक है, ऐसा कोई साइंटिफिक रीजन नहीं है। तो ध्यान रखेंगे विजडम टीथ कौन सा है, जो हमारे सबसे आखिरी वाला दांत है थर्ड मोलर, इसे ही हम लोग विजडम टीथ बोलते हैं। दोस्तों विजडम टीथ की कुल संख्या कितनी है? सर एक थर्ड मोलर ये रहा, एक ये रहा, यानी निचले जबड़े में दो हो गए, दो ऊपरी जबड़े में, टोटल संख्या कितनी हो जाएगी? चार हो जाएगी। तो ये जो निकलते हैं ना अट्ठारह साल के बाद ही आते हैं आप लोगों के, ठीक है, सत्रह से इक्कीस के बीच में कभी भी आ सकते हैं। इनकी टोटल संख्या दोस्तों चार होती है, ठीक है। ये आप लोगों के बेसिकली किस टाइप के दांत है? मोलर्स है, थर्ड मोलर को तो आप लोग ये बोलते हो, ठीक है। और दोस्तों ये वेस्टिजियल ऑर्गन भी, अब आप लोग बोलेंगे सर वेस्टिजियल ऑर्गन क्या होता है? देखो मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझो। हमारी बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स यानी अंग ऐसे हैं जो अगर हमारी बॉडी में ना हो तो हमारी बॉडी पे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। अब ऐसा थोड़ी कि दोस्तों ये दांत नहीं आया था तो हम लोग जीवित ही नहीं थे, इसके दांत आते ही हम जीवित हो गए, नहीं, जीवन व्यापन कर रहे थे ना भाई। दस साल के जब थे, ऐसा थोड़ी दस साल में आप लोग ऐसे मरे वरे थे, नहीं, बारह साल के थे जब भी जीवन का बिल्कुल हम लोग आनंद ले रहे थे, तेरह साल में भी, पंद्रह में भी, बीस में भी। समझ गए बात को मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो ऐसा नहीं है दांत नहीं आया था तो हमारी बॉडी में कुछ, हम जीवित नहीं थे। तो ऐसे ऑर्गन जो अगर हमारी बॉडी पे नहीं भी हो तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसे ऑर्गन्स को बोलते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन। तो जी दोस्तों ये वेस्टिजियल ऑर्गन है। विजडम टीथ जो है हमारा अवशेषी अंग है दोस्तों। और अवशेषी अंग के एग्जांपल बता सकते हो क्या? बिल्कुल दोस्तों, अपेंडिक्स, अपेंडिक्स किन्हीं लोगों का अपेंडिक्स का ऑपरेशन होता है ना, उसमें अपेंडिक्स काट दिया जाता है, तो ऐसा थोड़ी उसके अंदर जीवित नहीं रह सकते। क्यों? क्योंकि अपेंडिक्स वेस्टिजियल ऑर्गन अगर नहीं भी हो तो हमारी बॉडी पे कुछ प्रभाव नहीं पड़ेगा। दोस्तों इस ईयर की जो मसल्स है, मांसपेशी है, वो भी वेस्टिजियल ऑर्गन है। क्यों सर? अगर वो नहीं हो ना तो ऐसा नहीं है कि आप लोग सुन नहीं पाओगे, बढ़िया सुन पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, समझ में आ गई बात को? आ जाओ, आ जाओ, बात करते हैं हम लोग टीथ की बात कर चुके हैं, टंग की बात कर चुके हैं, अब माउथ के अंदर और क्या पाया जाता है? सलेवरी ग्लैंड्स, लार ग्रंथियां पाई जाती है। आइए इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। हमारे माउथ के अंदर जो सलेवरी ग्लैंड्स, लार ग्रंथियां पाई जाती है। दोस्तों क्वेश्चन ये है कि लार ग्रंथि का काम क्या है? सर लार ग्रंथि का काम है लार बनाना, सलाइवा बनाना। अरे सर ये तो समझ में आ गए, लेकिन ये मुझे बताओ डाइजेशन में क्यों पढ़ रहे हैं हम, भोजन के डाइजेशन में क्या काम है इसका? आइए दोस्तों एक्चुअली में हमारे लार में एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम क्या है? एमाइलेज। क्या नाम है? एमाइलेज। एक्चुअली में एक ये जो एमाइलेज एंजाइम है वो आपके पैनक्रियास से भी निकलता है, तो इस वाले एंजाइम को कुछ अलग नाम देना पड़ेगा ना। चलो दोस्तों इसको बोलते हैं सलेवरी एमाइलेज बोल देते हैं। नहीं सर एक नाम और दो, एक और दो। चलो दोस्तों इसको हम लोग टाइलिन के नाम से भी जानते हैं। क्या बात है सर, क्या बात है। अब ये तो बताओ कि ये भोजन का पाचन कैसे कराएगा, ये भोजन का पाचन कैसे कराएगा? आइए मैं आपको समझाता हूं। देखो दोस्तों जब आप लोग फूड लेते हो ना, भोजन लेते हो, तो इस भोजन में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट भी होता है, प्रोटीन भी होता है, फैट भी होता है, ठीक है। तो दोस्तों क्या स्टार्च भी होता है क्या? बिल्कुल सर। ये स्टार्च क्या है दोस्तों? स्टार्च एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट ही है, ये स्टार्च एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट ही है जो ऐसी बहुत छोटी छोटी यूनिट से मिलकर बना होता है। क्लियर है क्या? हमारा मेन पर्पज क्या है? बिल्कुल अलग अलग हो जाइए, बिल्कुल सिंपल सब्सटेंस में टूट जाए, ठीक है। तो दोस्तों इसमें आपका हेल्प करता है सलाइवा। कैसे? सलाइवा जो होता है ना, लार जो होता है, उसमें ये एंजाइम पाया जाता है टाइलिन। ये क्या करता है, इसको दो दो के पार्ट में ब्रेक कर देता है, दो दो के पार्ट में ब्रेक कर देता है, दो दो के पार्ट में ब्रेक कर देता है, ऐसे ब्रेक कर देगा। तो भाई कुछ तो हेल्प हुई ना डाइजेशन में, अरे कुछ तो हेल्प हुई ना। तो ये जो दो दो का जो पार्ट है ना, इसको हम लोग बोलते हैं माल्टोज। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? माल्टोज। तो अगर आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाए कि स्टार्च का डाइजेशन कहां से शुरू होता है, तो जब आप लोग भोजन खाया, आपने भोजन में जो स्टार्च है उसका डाइजेशन यहीं पर हो गया। स्टार्च किसमें टूट गया आप लोगों का? माल्टोज में। किसकी मदद से? इस एंजाइम की मदद से, टायलिन नाम के एंजाइम की मदद से, ठीक है। लेकिन दोस्तों अभी पूर्ण पाचन नहीं हुआ है, अभी तो उसको और छोटे छोटे पार्ट में टूटना बाकी है, लेकिन डाइजेशन तो हो गया ना। मानते हैं कंप्लीट डाइजेशन नहीं हुआ, लेकिन पार्शियल डाइजेशन तो हो गया ना। अरे बोलो हाँ या ना? बिल्कुल। तो अगर आप लोगों से बोला जाए कि स्टार्च किसमें टूटता है? माल्टोज में टूटता है, ठीक है। ये कार्य किसने किया? इस एंजाइम ने किया जिसका नाम है सलाइवरी एमाइलेज, या जिसको टाइलिन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। चलिए आगे, ठीक है, ठीक है, आ जाओ। अब बात करते हैं कि दोस्तों ये जो सलाइवा निकल रहा है सलाइवरी ग्लैंड से, जो आपने बताया था सर तीन टाइप की होती है, इनके बारे में कुछ बता दो ना। मैं बताता हूं, तीन टाइप की होती है। एक तो होती है पैरोटिड, एक होती है सब मैंडिबुलर, एक होती है सबलिंगुअल। सर इसके बारे में हमको क्या याद रखना है आप तो ये बता दो। दोस्तों एक्चुअल में कई बार पूछ लिया जाता है इन तीनों सलाइवरी ग्लैंड में से सबसे बड़ी कौन सी है, सबसे छोटी कौन सी है, आप मुझे खुद बताओ। देखने में सबसे बड़ी कौन सी लग रही है? पैरोटिड ग्लैंड लग रही है। तो यार देखने में लग रही है तो सबसे बड़ी कौन सी होगी? यही होगी, लार्जेस्ट यही होगी। इसकी लोकेशन कहां पर है? जैसा कि मैंने बताया दोस्तों कान के पास में होती है, एक इधर एक इधर, ठीक है। तो इनकी लोकेशन की बात करी जाए नियर दी ईयर्स होती है, ठीक है। संख्या में ये दो होती है, है ना, एक इधर एक इधर, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं सबलिंगुअल और फिर बात करेंगे सबमैंडिबुलर के बारे में। देखो एक्चुअली में ये जो होती है सबसे छोटी होती है सबलिंगुअल, स्मॉलेस्ट होती है। सबलिंगुअल जो होती है ना वो स्मॉलेस्ट होती है, इधर होती है, जीभ के जो आपकी टंग होती है उसके पीछे और नीचे की तरफ होती है आप लोगों की। और जो आप लोगों की सबमैंडिबुलर की बात करी जाए, ठीक है, ये आप लोगों की कहां पर होती है? जबड़े के नीचे होती है, जो निचला जबड़ा होता है ना इसके भी नीचे होती है, ठीक है। चले आगे, चले चले आगे आ जाओ। बात करें नेक्स्ट, हम लोग किस किस की बात कर चुके हैं? अरे digestive सिस्टम में बहुत सारी बातें करनी है, अभी हम लोग किस किस की बात कर चुके हैं सर? अभी तो हम लोगों ने माउथ के बारे में बात करी है, अभी तो जो भोजन होगा वो माउथ से नीचे जाएगा, किसके माध्यम से? इस ईसोफेगस, इस फूड पाइप, इस भोजन नली के माध्यम से नीचे जाएगा, ठीक है। चलिए आ जाओ। तो ईसोफेगस जिसे आप लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? फूड पाइप, सॉरी इसको फूड पाइप के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो आइए इसके बारे में हम लोग समझते हैं, आ जाओ। देखो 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 मेरी बात समझो। देखो फूड जो है ना ये आप लोगों का यहां पर क्या था? माउथ था। माउथ से नीचे जा रहा है आप लोगों के पेट में, इस नली से, इस पाइप से, जिसे आप लोग बोलते हैं फूड पाइप या भोजन नली भी आप लोग बोलते हैं। सर एक चीज मुझे बताओ, जब आप लोग लेट कर खाना खाते हो तब भी भोजन पेट में जाएगा क्या? आप करके देख लेना, एप्पल का एक छोटा सा पीस लेना, लेट के खाओ, तब भी अंदर ही जा रहा है क्या? क्यों?
चलो मान लो खड़े रहकर खा रहे हो तो समझ में आ रहा है सर ग्रेविटी की वजह से नीचे जा रहा है, लेकिन दोस्तों लेट के खा रहे हो तब भी आपका नीचे जा रहा है। क्यों? एक्चुअली में ये जो आपका फूड पाइप है ना, इसमें एक विशेष प्रकार का मूवमेंट होता है, एक विशेष प्रकार की इसमें एक्टिविटी होती है जिसे आप लोग बोलेंगे पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, क्रमांकुंचन गति। दोस्तों इसमें क्या होता है, जैसे देखो, जैसे देखो, देखो समझो मेरी बात को, जैसे मान लो आपके पास में कोई रिफिल है जिसमें इंक भरी हुई है, इंक भरी हुई है बहुत सारी, है ना, बहुत सारी इंक भरी है, मान लो इंक भरी हुई है। दोस्तों जब आप लोग इसको ऊपर से दबाओगे तो ये इंक क्या नीचे की ओर आएगी क्या? अरे जब आप लोग इसको ऊपर से दबाओगे तो क्या ये इंक नीचे की ओर आएगी क्या? हाँ या ना? अरे हाँ या ना बोलो, आएगी ना नीचे की ओर? अरे नीचे की ओर आएगी ना। तो सिमिलरली ये जो हमारा फूड पाइप है, ईसोफेगस है, इसमें भी क्या होता है, जब फूड आता है ना ऊपर की मसल्स अपने आप कॉन्ट्रैक्ट करती है, कॉन्ट्रैक्ट करती है, जिससे फूड को नीचे की ओर लेकर आती है। देखो इस टाइप से, देखो इस टाइप से, देखो ये ऊपर से देखो, अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट करूं तो नीचे की ओर आएगा ना, आएगा ना, ठीक है। इसी मोशन को हम लोग बोलते हैं पेरिस्टालिक मूवमेंट, ये पेरिस्टालिक मोशन। समझ में आ गई बात को? आ जाओ। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर ये जो फूड पाइप होता है हमारी, इसकी जो लंबाई होती है कितनी होती है दोस्तों? इसकी लंबाई होती है 25 सेंटीमीटर के आसपास, ठीक है। अच्छा चलो अब आगे हम लोग बात करते हैं, जो फूड था आप लोगों का वो अब इस ईसोफेगस से कहां पर आ जाएगा? वो आपके आ जाएगा पेट में आ जाएगा। क्वेश्चन ये आता है कि सर इस ईसोफेगस में कुछ डाइजेशन हुआ क्या? नहीं हुआ, कुछ डाइजेशन नहीं हुआ, तो फिर इसको digestive सिस्टम में काउंट क्यों कर रहे हो? डाइजेशन होगा पेट में, लेकिन दोस्तों पेट में फूड आएगा कहां से? वो इसके मदद से ही तो आएगा। तो यार ये डाइजेशन में हेल्प कर रहा है ना आपका ईसोफेगस, समझ में आ गई? ठीक है। तो आइए अब नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं, वो है हमारा स्टमक, जिसे आप लोग आमाशय बोल दीजिए, पेट बोल दीजिए, जठर बोल दीजिए, जो आप लोग बोलना चाहे बोल दीजिए। दोस्तों इस टाइप का होता है, इस टाइप का होता है। तो अगर आप लोगों से बोला जाए कि यार ये जो आमाशय है एक कैसा है, आप लोग बोलेंगे बैग लाइक ऑर्गन है, एक थैली जैसा है, अरे एक बैग है, इसके अंदर कुछ रख लो, एक बैग जैसा ऑर्गन है, ठीक है। आप लोगों से यह भी पूछा जाता है इसकी शेप, इसकी आकृति कैसी होती है। तो दोस्तों अगर आप लोग ध्यान से देखोगे ना, इसकी शेप ऐसे कुछ जे शेप की लग रही है कि जे शेप की, जे शेप की, तो आप लोग बोलेंगे इसकी शेप जो होती है, आकृति, वो जे शेप की होती है, ठीक है, ठीक है। देखो कुछ इस टाइप का है आप लोगों का, ठीक है, ऐसे जे शेप का नजर आ रहा है, नहीं आ रहा? आ रहा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। एक्चुअली में जो स्टमक की जो वॉल्स होती है ना, वो कैसी होती है, मस्कुलर वॉल्स होती है, मान लो मसल्स की बनी होती है आप लोगों की, ठीक है, ठीक है।
अब एक प्लीज मेरी बात को ध्यान से आप लोग समझो, ये स्टमक में हो क्या रहा है, ये जो स्टमक है, ये जो पेट है, इसके अंदर हो क्या रहा है। देखो देखो इसमें बहुत सारी चीजें हो रही है। एक्चुअली में स्टमक के अंदर क्या पाई जाती है, मैंने बताया था आपको, कुछ ग्लैंड पाई जाती है जिसका नाम क्या है, गैस्ट्रिक ग्लैंड, जिसका नाम क्या है, गैस्ट्रिक ग्लैंड। और हिंदी में आप लोग इसे क्या बोलते हैं, जठर ग्रंथि बोलते हैं, ठीक है। ग्रंथि क्यों बोला, ग्रंथि हम लोग उसको बोलते हैं सर जिनसे कोई ना कोई जूस निकलता है, कुछ ना कुछ रस निकलता है। इस गैस्ट्रिक ग्लैंड से एक जूस निकलता है जिसे आप लोग बोलेंगे गैस्ट्रिक जूस, और हिंदी में आप लोग क्या बोलोगे, जठर रस बोलोगे। दोस्तों इस जठर रस में क्या पाया जाता है, एक एसिड पाया जाता है। कौन सा एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। कौन सा एसिड पाया जाता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। और क्या होता है सर दोस्तों, साथ में कुछ एंजाइम्स भी होते हैं, साथ में कुछ एंजाइम्स भी होते हैं जो कि सब मिलके क्या करेंगे, भोजन का डाइजेशन कराएंगे, ठीक है। तो अल्टीमेटली यार एचसीएल निकलेगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकलेगा, तो आपके पेट में ही तो होगा ये। तो मैं कहीं ना कहीं बोल सकता हूं कि यार जो पेट होता है ना, पेट जो होता है उसमें कौन सा एसिड बनता है, कौन सा एसिड निकलता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एचसीएल। अब आप लोग बोलेंगे सर मैंने केमिस्ट्री में पढ़ा था, ये तो काफी स्ट्रॉन्ग एसिड है, बहुत प्रबल अम्ल है, इतना स्ट्रॉन्ग एसिड है कि सर हमारी स्किन पे गिर जाए तो हमारी स्किन जल जल जाती है। सही है क्या? अरे बोलो। आशीष दास जी एक ही कमेंट कर रहे हैं, सर शेर ब्रश नहीं करता, तो फिर क्या करें? तो शेर तुम्हारी जैसे फालतू के कमेंट भी तो नहीं करता। आशीष दास जी तुम्हारे जैसे रोज रात को ये तो नहीं, आइसक्रीम तो नहीं खाता, रोज रात को मीठा खा के तो नहीं सोता वो, तो उसके तो वैसे कोई टेंशन नहीं है। ऐसे थोड़ी तुम्हारे रात के आइसक्रीम खाए जाते हैं, कोल्ड ड्रिंक खा ले सो गए वो, तो बेचारा मीठा खाता ही नहीं है। है ना? समझ में आ गया? अच्छा अब सर ये जो एच सी एल सिस्टम के अंदर जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है ये कर क्या रहा है सर? इसके पीछे थोड़ी सी केमिस्ट्री भी समझा दो ना सर, तभी तो मजा आएगा। ऐसा थोड़ी मैं केवल बायोलॉजी पढ़ रहा हूँ सर, मैं केमिस्ट्री पढ़ूंगा, फिजिक्स भी पढ़ूंगा, तो इसमें अगर कुछ केमिस्ट्री लग रही है तो बता दो। देखो जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है ना, इसमें हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच में बॉन्ड होता है क्या? बिल्कुल। कौन सा बॉन्ड होता है? सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है। एग्जाम में ये पूछेगा सिंगल होता है डबल होता है, नहीं, एग्जाम में पूछेगा ये बॉन्ड कौन सा है, चार ऑप्शन देगा, है ना, coordinate bond, covalent bond, ionic bond, hydrogen bond. दोस्तों कौन सा बॉन्ड है? देखो हाइड्रोजन क्या है, एक नॉन मेटल है, अधातु है। क्लोरीन क्या है, नॉन मेटल है, अधातु है। दोस्तों अधातु अधातु के बीच का जो बॉन्ड होता है वो कौन सा होता है, कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है। हिंदी में आप लोग इसको क्या बोलेंगे, सह संयोजक बंध होता है। चलो सर बात समझ में आ गई। दूसरी बात और बता दो दोस्तों, हमारे जो एसिड होते हैं ना दो टाइप के होते हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड, वीक एसिड, प्रबल अम्ल, दुर्बल अम्ल। सर ये प्रबल है दुर्बल, आप लोग बोलेंगे बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, प्रबल अम्ल है, ठीक है, बहुत बढ़िया। आ जाओ अब सर मुझे ये तो बताओ स्टमक के अंदर ये जो HCl बन रहा है इसका काम क्या है। देखो दोस्तों, जब हम लोग फूड लेते हैं ना, जैसे मान लो मार्केट में आप लोग गए, आपने देखा कुछ यार सैंडविच वगैरह उधर पड़ी है, भैया सैंडविच कितने की है, उसने बोला इतने की, खा बैठ गए। दोस्तों हो सकता है उसमें कुछ बैक्टीरियाज भी हो, है ना, या हम लोग घर में जो फूड खा रहे हैं तो उसमें दोस्तों कई बार कुछ बैक्टीरिया हो जाता है। तो एक्चुअली क्या होता है, जो फूड होता है ना, जब ये आपका अंदर जाता है ना तो इसमें जो भी बैक्टीरिया होता है ना ये मर जाते हैं। कैसे मर जाते हैं? क्योंकि दोस्तों स्टमक में इतना खतरनाक एसिड है यार, वो बैक्टीरिया को क्या कर देगा, खत्म कर देगा। ठीक है, क्या बात समझ में आ गई क्या? ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कि सर इस स्टमक के अंदर ये जो आपका HCl है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, वो आराम से काम कर लेगा क्या? मतलब उसको कोई दिक्कत थोड़ी आएगी सर? देखो एक्चुअली में क्या होता है, मेरी बात को ध्यान से समझो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। मैंने आप लोगों को बोला कि हमारे स्टमक के अंदर क्या पाई जाती है, गैस्ट्रिक ग्लैंड पाई जाती है, जठर ग्रंथि पाई जाती है, ठीक है, जिनसे क्या निकलता है, कुछ एंजाइम्स निकलते हैं, ठीक है, कुछ एंजाइम्स निकलते हैं, बहुत बढ़िया। और क्या निकलता है दोस्तों, इन्हीं से क्या निकलता है, HCl भी निकलता है। दोस्तों एक्चुअली में HCl का एक काम तो मैंने बताया कि कहीं ना कहीं ये क्या कर रहा है, फूड में जो बैक्टीरिया आ गया उसको खत्म करता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों HCl के कुछ और एग्जाम और कार्य भी बताता हूं। एक्चुअली में जो एंजाइम्स बनते हैं ना, ये आपके क्या होते हैं, आपके इनएक्टिव होते हैं, इनएक्टिव होते हैं, या फिर आप लोग बोलेंगे इनको कार्य करने के लिए कुछ एसिडिक मीडियम चाहिए, कुछ अम्लीय माध्यम चाहिए। तो दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक एसिड बोलता है, लो भाई बगल में छोरा शहर में ढिंडोरा, अरे हम एसिडिक मीडियम प्रोड्यूस करेंगे, मैं खुद एसिड हूं तो मैं जहां पर जाता हूं मैं एसिडिक मीडियम ले आऊंगा, अम्लीय माध्यम ले आऊंगा। तो कुल मिला के जो एंजाइम्स है इनको कार्य करने के लिए जो फेवरेबल कंडीशन चाहिए वो कौन उपलब्ध कराता है, HCl। तो कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हो कि एसिडिक मीडियम चाहिए होता है, अम्लीय माध्यम चाहिए होता है, is necessary for gastric enzymes to work. कि ये जो एंजाइम्स आपके बने गैस्ट्रिक ग्लैंड के द्वारा, जठर ग्रंथि के द्वारा एंजाइम्स भी बनते हैं, तो उसको कार्य करने के लिए कुछ एसिडिक मीडियम चाहिए होता है। तो वो कहां से आया दोस्तों, HCl बन गया इन्हीं ग्लैंड के द्वारा, जिनसे ये एंजाइम अब प्रॉपरली वर्क कर पाएंगे। ठीक है क्या? ठीक है। अब बात आती है कि सर एंजाइम्स निकलते कौन से हैं, हमारे पेट में कौन सा एंजाइम बनता है। एक्चुअली में हमारे पेट के अंदर जो गैस्ट्रिक ग्लैंड है ना, जठर ग्रंथि, इनसे कौन सा एंजाइम बनता है, इससे बनता है आप लोगों का पेप्सिन एंजाइम। सर ये पेप्सिन एंजाइम क्या करेगा, सब चीजें समझाएंगे, टेंशन ना लो। देखो दोस्तों आप लोग क्या करते हो, भोजन जब भी लेते हो उसमें कार्बोहाइड्रेट भी होता है, प्रोटीन भी होता है, फैट भी होता है। ये बात मैं सही बोल रहा हूं क्या? बिल्कुल।
एक्चुअली में जो भोजन आप लोग लेते हो उसमें प्रोटीन भी होता है। जैसे मान लो दूध पीते हो, दूध में भी होता है प्रोटीन। आप लोग अंडे खा रहे हो उसमें भी होता है प्रोटीन, सोयाबीन खा रहे हो उसमें भी होता है प्रोटीन, दाल खाते हो उसमें भी होता है प्रोटीन। तो जो प्रोटीन आप लोगों का अंदर आया उसका भी तो डाइजेशन करवाना पड़ेगा। एक्चुअली में प्रोटीन जो होता है ना वो किससे मिलके बना होता है? वो बहुत छोटे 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 किससे मिलके बना होता है? अमीनो एसिड से मिलके बन, बना होता है। तो आप लोग बोल सकते हो 20 अमीनो एसिड, यानी 20 अमीनो अम्ल मिलके किसका निर्माण करते हैं? प्रोटीन का निर्माण करते हैं। क्या ये बात सही है क्या? क्या ये बात सही है क्या? क्या ये बात सही है क्या? तो जब आप लोगों ने फूड लिया उसमें जो प्रोटीन था, अगर प्रोटीन एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो गया, प्रोटीन अगर अमीनो अम्ल में कन्वर्ट हो गया तो आप लोग क्या बोलेंगे? प्रोटीन का डाइजेशन हो गया, प्रोटीन का पाचन हो गया। बट अगर प्रोटीन अमीनो एसिड में कन्वर्ट नहीं हुआ तो आप लोग बोलेंगे प्रोटीन का डाइजेशन नहीं हुआ। क्या मैं सही बोल रहा हूं क्या? क्या मैं सही बोल रहा हूं क्या? ठीक है। तो अब बात आती है सर डाइजेशन कराएगा कौन? देखो जब आप लोगों ने फूड लिया ना, जब आपने भोजन लिया तो ये भोजन गया आप लोगों के पेट में, इस भोजन में प्रोटीन था क्या? बिल्कुल। तो एक्चुअली में दोस्तों पेट में जो आपका पेप्सिन एंजाइम था वो क्या करेगा? इस प्रोटीन का पाचन कराएगा। क्या सर प्रोटीन को अमीनो अम्ल में कन्वर्ट कर दिया कि नहीं? प्रोटीन को अभी किस में कन्वर्ट करा है? पॉलीपेप्टाइड में कन्वर्ट करा है। तो कुल मिला के आप लोग बोलेंगे प्रोटीन का आंशिक पाचन हो गया, आंशिक पाचन हो गया, आंशिक पाचन हो गया। समझ में आ गई बात को? समझ में आ गई बात को? चले आगे, चले आ जाओ। समझो मेरी बात को प्लीज, मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझो। स्टमक के अंदर आप लोगों का HCl बन रहा है, वो क्या कर रहा है मैंने आपको बताया उसके अंदर, और HCl के साथ में कुछ एंजाइम भी बन रहा है, वो क्या कर रहे हैं मैंने आपको बताया। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि सर HCl आपने बताया कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग एसिड है आप लोगों का, तो सर पेट की दीवार को ख़राब नहीं कर देगा क्या? पेट की दीवारें जल नहीं जाएगी क्या? एक्चुअली में दोस्तों हमारा जो स्टमक होता है ना, एक्चुअली में उसके अंदर क्या होती है, एक लेयर होती है। किसकी लेयर होती है? म्यूकस की लेयर होती है, म्यूकस की लेयर। अब आप लोग बोलोगे सर ये म्यूकस क्या होता है? देखो जब आप लोगों को सर्दी खांसी जुकाम होता है तो आपके नाक से जो निकलता है ना उसे ही म्यूकस बोलते हैं। तो सिमिलरली जो हमारा पेट होता है ना, इसके अंदर भी दोस्तों इनर वॉल पे बहुत सारा म्यूकस जमा हो जाता है, जिसकी वजह से HCl का प्रभाव हमारे पेट पे नहीं पड़ता। ठीक है, अगर ये म्यूकस नहीं होता तो HCl आपका डायरेक्ट स्टमक के कांटेक्ट में आता और आप लोगों को क्या होती है दोस्तों, काफी जलन होती। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई क्या? ये बात समझ में आ गई कि तो आप लोग बोलोगे जो म्यूकस सीक्रेट हुआ है ना स्टमक की वॉल्स के द्वारा, वो क्या कर रहा है? That saves the inner lining of the stomach from getting damage from hydrochloric acid. Hydrochloric acid के प्रभाव से बचा रहा है आप लोगों को। ठीक है, ठीक है, आ जाओ। अब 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 समझो मेरी बात को, ठीक है।
दोस्तों आपने सुना है पेट में अल्सर हो जाना, पेट में घाव हो जाना, सुना है क्या आपने? सुना है क्या कभी कि यार मेरे पेट में अल्सर हो गया? दोस्तों पेट में घाव कैसे होते हैं पहले आप लोग समझो। देखो एक्चुअली में इसके लिए एक बैक्टीरिया रेस्पॉन्सिबल है जिसको आप लोग बोलते हैं एच पाइलोरी। ये क्वेश्चन पूछा गया था इस बार के ग्रुप डी में कि कौन सा बैक्टीरिया है जो कि पेप्टिक अल्सर के लिए रेस्पॉन्सिबल है, तो आप लोग बोलेंगे एच पाइलोरी, जिसका फुल नाम है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। तो जब मान लेते हैं जब ये आपकी बॉडी में एंटर करता है ना, तो ये आप लोगों का अल्टीमेटली कहां पर पहुंच जाएगा, आपका स्टमक में पहुंच जाएगा। दोस्तों स्टमक में क्या होता है, जो म्यूकस की लेयर थी ना उसको डैमेज करता है। म्यूकस की लेयर को क्या करता है, जो H pylori bacteria damages mucus layer of stomach wall, mucus की लेयर को क्या करता है, डैमेज करता है। अब दोस्तों जब म्यूकस की लेयर यहां से मान लो हट गई, तो अब जो एच सी एल है वो सीधा आपके स्टमक के कांटेक्ट में आएगा, आपके स्टमक को क्या करेगा, वो क्षतिग्रस्त करेगा, डैमेज करेगा, उसको जलाएगा। इसी को आप लोग क्या बोलोगे, उसमें घाव कर देगा। इसे ही आप लोग क्या बोलते हैं, पेप्टिक अल्सर बोलते हैं। तो क्वेश्चन इस बार पूछा गया था आप लोगों का ग्रुप डी में कि पेप्टिक अल्सर के लिए कौन सा बैक्टीरिया रेस्पॉन्सिबल है, आप लोग क्या बोलोगे, एच पाइलोरी। ठीक है, चले आगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कि जो भोजन था वो अब कहां पर पहुंच गया दोस्तों, माउथ से कहां पर पहुंचा, आपके फूड पाइप में। फूड पाइप से कहां पर पहुंचा, आप लोगों के पेट में पहुंचा। अब पेट से कहां पर जाएगा दोस्तों, छोटी आंत में जाएगा, जिसकी बात करेंगे हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में। समझ में आ गई, यहां तक बात समझ में आ गई दोस्तों? एक चीज मैं और बता दूं, अभी क्या चल रहा है, कंटेंट देख लो science का, देखो मजा आ जाएगा। science में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी आप लोगों को, जीवन में कभी दिक्कत नहीं आएगी। सर अब बताओ क्या बोल रहे हो? मैं ये बोल रहा हूं कि जैसा कि आप लोग को पता है आज आखिरी दिन है। किस चीज का आखिरी दिन है दोस्तों? जनरल science का जो कंप्लीट कोर्स था, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी एनवायरनमेंट, जिसका प्राइस 2000 था, सर आज कितने में मिल रहा है अभी बताता हूं, पहले सुनो तो सर। ये दोस्तों इसके साथ में आपको टेस्ट सीरीज फ्री है दो सौ निन्यानवे रुपए की, बायलिंगुअल कंटेंट है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिलेगा, हर क्लास की पीडीएफ मिलेगी जिसे आप लोग प्रिंट भी करवा सकते हो। दोस्तों ये देखो क्या कंटेंट है, क्या कंटेंट है, बिल्कुल मजा आप लोगों को आ जाएगा, चाहे केमिस्ट्री हो बायोलॉजी हो कुछ भी हो। देखो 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 यार, देखो देखो, बताओ मस्त है ये नहीं है, है ना? देखो तो आप लोगों को आज आखिरी दिन है, जय माता दी जेएमडी 65 कोड यूज करिए, मात्र मात्र आपको छह सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। प्ले स्टोर पे जाइए, science magnet ऐप इंस्टॉल करिए, कोर्स में जाइए, वहां पर ऑप्शन आएगा general science for all government exam, वहां से आप लोग परचेज कर लीजिए। कोई भी दिक्कत आ रही है इस नंबर पे आप लोग कॉल करो seven three seven four zero one nine four three seven. ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई बात को? चलिए बाय बाय, टेक केयर।